यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे लोग इन दिनों लगतार वीडियोज बना करके खुद को भी वाइरल करते हैं जो एक तरीके से समाज में संदेश देने के लिए होता है प्रधान मंतिर नरेंदर मोदी ने इस सिलसेले में 21 ऐसे इन्फुलेंशर्स को अभी पिछले दिनों उनका सम्मान किया लेकिन क्या आप देखते हैं कि इसमें कुछ ऐसे लोग हैं जो लगतार बद्तमीजियां करते हैं और बद्तमीजियों की वज़ह से ही वो पॉपलर होते हैं कौन लोग हैं ये और क्यों popular होते हैं क्यों इनको इतना देखा और सुना जाता है इसकी वज़ा क्या है ताजा उधारन एलविश यादव का है एक तो जब पहली बार मैंने इस विक्ति का नाम सुना था कुछ समय पहले उभी तब जब ये विवादों में आया था गमले चोर उसके बाद से लगतार ऐसी घटनाओं में मतलब खास तौर पर बद्तमीजियों वाली घटनाओं में इस विक्ति का नाम इस नौज़मान का नाम आता रहा और मुझे आश्चर तब होता है जब कोई विक्ति इस देश में अपने नाम के आगे सिर्फ लिखता है मैं हिंदू हूँ और उसको इस देश में किसी सूबे का मुख्यमंतरी अपने साथ स्टेज देता है भाई हर्याना में क्या हुआ हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर ने इसको मंच पर जगह दी उसके बाद से लोगों में एक परसिप्शन चला गया कि भाई ये एक बड़ा हिंदुवादी है फॉलोवर है देखिए राजनेताओं को या इस देश के लोगों को भी ये बात समझनी होगी और बहुत गंभीरता से समझनी होगी कि सोशल मीडिया के इन्फुलेंसर्स के जरिए आने वाले फॉलोवर्स उनके वोट बैंक नहीं है अगर ऐसा है तो इन फॉलोवर्स को खड़ा करा दीजे चुनाओं में और जब चुनाओं में खड़े होंगे तो उनके हकीकत सामने आ जाएगी ऐसी स्थिती बिलकुल नहीं है और ताजा उधारन ये है कि अब ये गुंड़ई इस कदर बढ़ गई कि ये आदमी एक दूसरी यूटूबर के घर में घुसकर उसके साथ मारपीट कर रहा है उसका वीडियो सामने आ रहा है प्रशासन को इस देश की सरकारों को इस आदमी पर सक्त से सक्त पाबंदी लगानी चाहिए इसको जेल भेजना चाहिए और इस तरीके के गुंड़ई पर रोक लगाने का एक ही तरीका है कि आप लोग इसको फॉलो करना बंद करें देखिए आप लोगों को ये समझना होगा कि हमारा इंफ्लूएंसर कैसा हो अब इस एल्विश यादो की परिस्तिती देखिए बिग बॉस ओटिटी पे आता है वहाँ इसको बुलाया जाता है वहाँ से इसको पॉप्लरिटी मिलती है और वैसे भी मेरा यह मानना है कि आएनबी मिनिस्ट्री को बिग बॉस जैसे कारेकरम तो बंद कर देने चाहिए समाज को क्या संदेश देते हैं वो गलत रिष्टे, गालियां, बत्तमीजियां और मार पिटाई और इसकी बीबी उसके साथ यही दिखाने के लिए वो कारेकरम है तो उस कारेकरम को तो बंद करना चाहिए और वैसे कारेकरम में कोई आदमी अगर पॉप्लर हो रहा है तो यह सवाल हमारे समाज पर ही है यह सवाल उस व्यक्ति पर तो बाद में आएगा अलग-अलग तरीके के इवेंट्स होते हैं उसमें उसको बुलाया जाता है बै क्या किया है उसने समाज के लिए क्या दिया है उसने देश को कितना पढ़ा लिखा है क्या ऐसी बाते करता है ये सब आपको हमको सोचना चाहिए सिर्फ अपने इंस्टाग्राम पे या ट्विटर पे या फेस्बुक पे ये लिख देना कि मैं हिंदू हूँ इसका मतलब ये हो गया कि इस देश में सब उम्बों उम्बों करने लगें उसके पीछे पीछे ये नहीं होना चाहिए इसलिए इसको जड़ा गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है कि ऐसे लोगों को बढ़ाने से पहले हमें अपने गिरेबान में जहातना होगा नहीं तो ये समाज का एक विद्रूप चेहरा आपके सामने बार बार आएगा ये समाज का हिसा है तो ये समाज की जिम्मेदारी भी है कि अगर वो अच्छी बातें करता है अगर वो अच्छी चीजें आपके सामने परोसता है तो आप उसको देखिए कौन है ये यूटूबर कौन है इसके मिलियन्स फॉलोवर कहां से इसके पास इतने लोग आते हैं ये सब सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की वज़ा से है तो गुनाह आप लोगों का भी है नमस्कार